पर्वों की प्रतिकात्मक्ता जब अपना आध्यात्मिक और दाश्चिनिक महत्विक होकर सिर्फ गर्मकांड में बदल जाती है तो महाज रिवाज का रूप धारन कर लेती है श्रावन शुक्ल पक्ष की पंचमी के दिन देश भर में मनाय जाने वाले नार्ग पंचमी के पर्व को इसी दृष्टी से देखा जाना जाहिए सावन मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तित्थी को नाग पंचमी मनाई जाती है जो की इस बार 15 अगस्त को है जान लिये कैसे मिलती है लक्षमी कृपपा कहते हैं जिस जमीं के अंदर नागूं का बसरा रहता हो उस जमीं के ऊपर घर बनाकर रहने से लक्षमी माता की कृपा सदैव बनी रहती है इसका कारण बताया जाता है कि ऐसी जमीं के ऊपर बने घरों में किसी भी तरह का वास्तुदोश नहीं रहता है अधुश्रावनी व्रत कथा के अनुसार यदि नाग अपके घर के द्वार पर तीन बार अपनी पुंच पटक दे तो समझना चाहिए कि आपके घर धनलक्षमी का आगमन होने वाला है बार अपके घर कि आपके हुआ अपके तो समझना चाहिए कि आपके घर के रखके दिया लाया है